टॉपिक 3 यहां से कंटिनियो है, यह लास्ट वीडियो है टॉपिक 3 पे इसमें हम देखते हैं the limitation of civil disobedience moment तो not all the social groups were moved by the concept of सौराज हर कोई को उतना फर्क नहीं पड़ा था इसका reason यह था कि Congress जो है न वो लंबे समय से इग्नोर करके चल रही थी दलिज क्लास को और depressed क्लास के लोगों को इसका reason क्या था ताकि conservative high class हिंदू को offend न हो जाए वो लोग इसे लिए Second, mid 1920 में Congress जो है न एक ऐसा party उबर के आ रहा था जैसे कि उसमें dominating हिंदू हो क्योंकि जो है तो वो लोग जाके हिंदू महासभा एक ग्रूप का नाम था उनसे वो लोग जाके मिल गए थे तो Muslim को थोड़ा अलग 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 ने लगा Third point यह है कि Muhammad Ali Jina जो है वो डिमांड किये separate electorate for Muslim क्योंकि उनको डर था कि जो उनका culture है, identity है क्योंकि वो लोग minority में थे तो वो लोग जो है सो मतलब उनका खतम हो जाएगा culture वगरा क्योंकि हिंदू जो है वो उस टाइम पर बहुत ज़्यादर dominating में थे number fourth क्या है कि Muslim League जो है सो वो establish हो गया in 1920 में इससे क्या हुआ कि यह बहुत बड़ा जटका था United struggle में क्योंकि Muslim League फॉर्म होने से बहुत सारी लोग जो है Muslim जो वो लोग जाके Muslim League चले गए वो लोग तो यह जो United struggle जो चल रहा था वो थोड़ा सा अब slowdown हो गया और जो industrial working class जो है वो लोग भी participate नहीं किये civil disobedience मोवेंट में लाज संख्या में वो लोग नहीं किये except Naakpur region जो हम लाज्ट वीडियो में ही देख चुके हैं अब एक last topic है पूना act जो कि बहुत है important है तो डॉक्टर पियार अम्बेदकर जो है ना उनको nominate किया गया as a leader of oppressed class roundtable conference के लिए वो जाके clash कर गए महादमा गांदी से और वो demand कर रहे थे मतलब ब्यार अमेदकर जी demand कर रहे थे separate electorate for the Dalits तो ब्रिटिश जो है वो लोग मान भी गए है अम्बेदकर जी का ये बात लेकिन गांदी जी है वो fasting पर चले गए क्योंकि कांदी जी को लगता था था ना कि अगर separate electorate आ जाएगा ना दरज के लिए तो हमारा जो प्रोसेस है ना सोसाइटी को integrate करना ये slow हो जाएगा तो क्या हुआ कि पूरा एक्ट साइन हुआ September 1932 में इसमें क्या हुआ कि इट गेव डिप्रेस्ट क्लास और रिजर्व सीट इन प्रोवेंशल एंड सेंटर लेजिस्टेटिव कॉंसल बट देवर तुक लेकिन उनका वोटिंग जो है वो अभी भी ज चैप्टर का धन्यवाद